चुडिया चुग गई खेत वाली जो कहावत है पांस साल में केवल वसूली करने का काम किया है टी अस बाबा उसके लिए बहुत प्रयास किये क्या सीम का ताज सचते हुए देखना चाहेंगे कभी ये नहीं सोचा था कि मैं विधायक बनूगा अपने खरा उतरा हूँ और खरा उतरने का प्रयास किया तब से पत्र लिखना और पत्र लिख करके इती से करना एक ऐसे नेता जिन्होंने अपनी हर भूमिका को बहुत खुबसूरुती से निभाया भले वो पार्टी चीफ की भूमिका हो या स्पीकर बनना हो 2008 से 2013 के बीच या फिर लीडर ओफ उपोजिशन जी हां हम बात करने हैं धरमलाल कौशिक जी की और आज हमारे साथ मौजूद है धरमलाल कौशिक जी 36 गर तक पर खास बातचीत करने के लिए सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है 36 गर तक पर सब पहला तो सवाल यही रहेगा कि आपने इतने सारे रोल्स अदा किये हुए हैं आप पार्टी चीफ बने और रमन सिंग की सरकार में आप लीडर अफ ऑपोजिशन अभी बने लेकिन रमन सिंग की सरकार में आप स्पीकर थे 2008 से 2013 के बीच तो आपने इतनी सारे हैट्स को डॉन किया हैं इतनी सारे रोल्स अपने आदा किये हैं बस एक सीम का ताज ही सर आप सजना बचा हुआ है तो सर क्या सीम का ताज सचते हुए देखना चाहेंगे या लोक सभा राज्य सभा में जाएंगे कोई कंजुसी ना किया जाए, पूरा उसका निर्वान किया जाए, और चाहे वो लिडर अप अपोजिसन का हो, प्रदेश अध्यक्ष के रूप में हो, या विधान सभा अध्यक्ष के रूप में, अभी तक पार्टी का जो विश्वास है, मैंने पूरा प्रयास किया और उसम स्टेट पॉलिटिक्स में बहुत जादा बिजी हो गई, क्योंकि सर, बहुत आपके जो ऐसे रोल्स थे, जो बड़े-बड़े रोल्स थे, आप अच्छे बड़े-बड़े पदों पे आसीन रहे, आपको लगता है कि आप स्टेट पॉलिटिक्स में जादा बिजी होकर शे पाप का सिरतन का है और वहीं से मेरा सुरू हो जाता है विलासपूर जाते तक तो इसलिए जब भी मैं यहां से निकलता हूं तो पूरे छेत्र कभर करते हुए कारिक्रम बना करके जाता हूं और जब वहां से राइपूर मैं रखवाना होता है तो राइपूर रात को पहुंशता हूँ दिन भर कारिक्रम करता हूं मेरा निकट का सम्मन और छेत्र के बारे में मैं जितना बता सकता हूँ एक एक गाऊं के गली और आपके सड़क के मोड़ कहां पर कहां कैसी इस्थिती है अभी क्या इस्थिती है एक जन प्रत्रिधी के लिए ये कठिन होता है लेकिन मैं अपने पूरे छेतर के गाओं को बिना नक्सा देखे बिना नाम देखे आपको बता सकता हूं वहां के लोगों का नाम बता सकता हूं और क्या विकास डाक्टर रवन सिंग के कारिकाल में हुआ है वह सारी चीजे मैं आपसे रख दूंगा क्योंकि लोगों के निकटता रहेंगे छेतर में निकटता रहेंगे तो निश्चित रूप से उनका असिरवाद मिलेगा और हर संबह मेरा प्रयास होता है कि सारे सुख दुख में छेतर वासियों के मैं उनके घर में उपस की है क्योंकि जो रूरेल एरिया है वह रूरेल एरिया में जो सड़कों का नर्मान होना चाहिए था आपके कारेकाल में उतना जॉट नहीं हो पाया और वही कही ना कही आपके जो अपके जुठ बोलने में माहिर है राजेज सुकला जब मंडी अध्यक्ष नहीं बने थे तब मेरा प्रस्ताव है बाद में वो मंडी अध्यक्ष बने और जितना वहां का स्विक्रिती हुआ है निर्माण काराया हुआ है मेरे कारिकाल का है विधायक के रुप में मेरे जन प्रदी के भूमिका में है और यहां से स्विक्रिति करा करके ना किवल वहां बलकि मुंगेली जिला जो तो बिलासपूर का मंडी अध्यक्ष है मुंगेली जिला में भी मैंने उतना स्विक्रित कराया है बाद में वो मंडी अध्यक्ष बना है वो स्रे लेना चाहते हैं लेकिन उसको स्रे मिलेगा नहीं क्योंकि वहां के बिलाच छेतर के जनता को मालूम है कि यदी सडकों की मैं बात करूं पचास साल के कांग्रेस के राज में 12 किलोमिटर की सडक उनकी रही है आज ऐसा कोई गाउं नहीं है जहां पर सडके नहीं है डक्टर रवन सिंग जे मुख्यवंत्री बने मैं विधान सभा कध्यक्ष बना एक-एक गाउं का प्लान किया मैंने और सारे गाउं को सडके से सरकार आने के बाद जिन सडकों का हमने निर्माड कराया है उन सडकों का पेच रिपेर करने के सिती में आज कांग्रेस की सरकार नहीं है ये किवल बिल्याविधान सभा के नहीं है पूरे प्रदेश की बात है मैं आपको बताना चाहूंगा एक एनसी को हटाया गया और कि चुनाओ के पहले सडक चकाचक होने चाहिए इसका मतलब यह है कि चुनाओ के पहले सडके बन जाएंगे लेकिन मुझे नहीं लगता उसके बाद भी कि पैसा देने के बाद में आपके सडके बनेंगे अक्टूबर में चार सहीता लग जाएगे आपका जुलाई अगस्त तक के आपकी बरसात रहेगे सेप्टेंबर तक बरसात रहेगे डामरी करन होगा नहीं तो ये पांस साल में पूरे प्रदेश को पीछे ढखिलने का काम कांग्रेश के सरकार ने की है ये बिल्हा विधान सभाम का तो मैं ये बता सकता हूँ गोराओ को भी सह है इनके पचास साल में केवल 12 किलोमेटर के पक्की सड़के थे आज पूरे छेतर में जो सड़के बरी हुई है ये सब भारती जनता पार्टी की सासनकाल में सर तो आप ये दावा कर रहे हैं कि जितनी भी सड़के हैं वो भाजपा की देन है और कईना के सिर्फ 14 किलोमेटर है 12 किलोमेटर है वो कईना के सिर्फ कॉंग्रेस ने बनवाई है आप जितनी भी बाकी जो देन है वो आपकी देन है ये आपका एक क्लेम है ज़क каких पूछूंगा के सड़कों कौन बनवाया को पषले बार भी अगर हम चुनावों के मद्देनजर नखें तो हम पिछले बार भी है चुनावों के मदेन अज़ार को बात करें तो पिछले बार आपके और आज़ती पॉपनेंट के बीच में ज्यादा वोटों का फर्क नहीं था सर पाच हजार से कम वोटों का फर्क था तो आपको लगता है कि इस बार आप वो फर्क जो है ब्रिच करने में कामियाब रहेंगे क्योंकि बहुत थिन एक जब गैप होता है तो बहुत महनत करनी पड़ती है तो स 27,500 उपार वोट से जीता हूँ ये सारे वोट जो मुझे मिले हैं मेरा वोट एक भी कम नहीं होगा बलकि वोटों में ब्रिध्धी होगे और वोटों में ब्रिध्धी होगे इस बार रिकार्ड मटों से बिल्हा विधानसवाद जीत करके आएंगे सर आपकी ऐसी क्या स्ट्राटेजी रहेगी जो आपको लगता है कि आपके ऑपनेंट पर भारी पड़ सकती है बिल्हा इसको तो पता नहीं टिकेट मिल रही है उसका यही भी पता नहीं है दूसरे वो पांस साल में केवल वसुली करने का काम किया है उसके सिवाय उन्होंने कोई काम ने किया सप्ता में रहते हुए जो काम कराना चाहिए एक भी काम नहीं करा पाए लेकिन मैंने विपक्ष में रह करके जो मेरे विपक्ष में पहले विधायक थे वो एक बात हमेशा कहते थे कि गाउवाले अधिगया कि टांसफार्मर फैल हो गया साब हमारा थे पानी की वीवस्था करवा दिजिए चोटे-्छोटे काम तो इक ए gü ni जवाब देते će kindまだ कि मेरी सरकार नहीं है मेरी सुनवाइन नहीं है और मेरे को चुर्णा है इसलिए आपकी काम नहीं हो गई मैंने पूरे पाँस साल में बिला के जनता कर एक बार भी मैंने नहीं कह सब्सक्राइब लिए कि मेरी सरकार नहीं है इसलिए मेरी सुन्वाई नहीं होगी इस सरकार के कारिकाल में भी तीन मैय ने हाइइ स्कुल खुलवा या है । एक मैं यहां पर उद्द्यान की महाविद्याले अभी last budget में हमारे यहां राम हतने में विद्यान की महाविद्याले स्विक्रित हो गये हैं अभी केंद्र से भुपेंद्र यादाउ जिसे हमने मिला था सर्मिकों के लिए अस्पताल के लिए हन्डेट बट के आस्पिटल स्विक्रित हुए हैं की इसके अलावा जिन सडकों का निर्मारा भी कर वापाया मतलब है था संभा लगातार चाहे मंतर जी मिलने का हो अधिकारियों से बाचित करने का हो मेरा लगातार प्रयास है और ऐसके कारण में बहुत सारे सडकों को रिपेरिंग हमने कराई है और जो बचे होए उसको आगे भी बजट में आ गया है प्रसास की स्विक्रिति मिलेगी तो तो हमारी सटकों का काम हो जाएगा तो एक जनप्रतनिधी का ये अंतर कि जो ये कहे मेरी सरकार नहीं है तो मेरी कौन सुनेगा लेगिन कांग्रेस की सरकार होने के बाद भी मैंने छेत्र में विकास का काम कराया जित्ता होना चाहिए एक छेत्र के विधायक के नाते मैंने उस विकास के क्रम में आगे ले जाने का काम 5 साल में किया है अगे करने वाली बात है इस पर confusion जरूर है लोगों को देखो बेटे के आगे करने की बात है तो मेरे बेटा एक सदस्य है पार्टी के वो पदाधिकारी भी नहीं है और पार्टी के नाते आगे करने के जोरत इसलिए नहीं है कि सभावे के रुप से मैं नहीं रहूँगा तो लोगों के हसाधी है दूख है सूख है उसमें घर के किसिन किसी सदस को जाना पड़ेगा ये छेत्र की मांग है लोगों की मांग है तो उतना तो उनको करना पड़ेगा और इसलिए आगे करने की बात नहीं है पार्टी जो तै करेगे लेकिन मैं जो काम कर रहा हूं तो मुझे आज तक इस प्रकार के कोई परिस्थिती नहीं आई है और मैं समझता हूं पार्टी आगे जो तै करेगे अच्छे तै करेगे इसलिए कहीं कोई दिक्कत नहीं आई है आप कहीं न कहीं कहने हैं कि आप अपना उत्राधिकारी तयार कर रहे हैं बिल्कुल उत्राधिकारी तयार करने की बात मैंने नहीं कि मैंने तो जो पार्टी ने जवाबदारी मुझे जो दिया है उन कारियों को मैं कर रहा हूँ लेकिन यदि मैं छेत्र में नहीं हूँ तो कि किसी के अदि सूख और दूख है तो घर के किसी सदस को जाना पड़ेगा क्योंकि हम छेत्र को नहीं छोड़ सकते और ये काम नहीं चल सकता कि मैं नहीं हूं तो मैं नहीं आऊंगा सूख और दुख में अदि आपकी भागीदारी नहीं हुई तो निश्चित रुप से लोगो नहीं हो पाते हैं या किसी कारणवश नहीं जा पाते हैं वहां पे अपने परिवार को आगे करते हैं ये बात आप क्यूंकि आपने कहा कि आप उत्राधिकारी तयार नहीं कर रहे हैं लेकिन आपकी जिम्मेदारी जो आपने भार हैं वो उसका निर्वहना पच्छे से करते सर भारतिय जंता पार्टी कहीं न कहीं कास पॉलिटिक्स को इस बार काफी सीरिसली लेते हुए नजर आ रही है आप खुद बहुत बड़े नेता हैं OBC कुर्मी कम्यूनिटी के जिसे वुपेश भगेल खुद बिलॉंग करते हैं अगर हम पूरा डिस्ट्रिब्यूशन देखे रोल्स का तो अरुन साव जी जो बीजेपी के अध्याक्ष है वो साव हु कम्यूनिटी से आते हैं OBC फेस है नरायन चंदेल जी जो लीडर अफ ऑपोजिशन है जिन्नों ने आपको रेप्लेस किया वो आपकी कम्यूनिटी OBC कुर्मी कम्यूनिटी से आते हैं कहीं नगे आपको लगता है बीजेपी जो OBC वर्सेज OBC करने की जो कोशिश कर रही है वो बीजेपी के लिए फाइदे मंध हो सकता है देखिए बीजेपी में आज तक जाती धर्व संपरदा है लिंग को आधार मान करके कभी राजनीती नहीं किये चतिस गड़ की तासिर भी नहीं है और जिन्होंने रंग देने का प्रयास किया है वो दुबारा मुख्यवंत्री नहीं बने है उदारन भी आपके सामने में पंदरा साल यहां मुख्यवंत्री रहें किसी का उगली नहीं उठा कि यह जाती का है कि यह जाती का है कि यह जाती का है न डाक्टर साब ने डाक्टर रमन सिंग जी ने प्रयास किया कि जाती के अधार पर यहां की राजनीती करनी है लेकिन उनके सामने में जो जाती के से लोगों को मन में उनको लगता है कि ये सेवा कर सकते हैं ये जीत के आ सकते हैं ये चेत्र के हमारे हीत में हो सकते हैं उनको चुनामी जिता करके भेशते हैं यहां जाती के अधार पर अभी तक राजनीती नहीं हुई है जाती के अधार पर राजनीती नहीं हुई है सर कि जो विपक्ष मेरा करके भूमिका अदा करनी चाहिए सडक से ले करके आपका हाउस तक आपने देखा है कि संख्या गम से लेगिं संख्या कम होने के बाद ही हम ने हमेशा सरकार को कड़े में खड़ा करने में शफल रहे हैं ना उनके मंतरी जवाब दे दिया उस जवाबदारी को हम ठीक से निर्वान किये और उसके कारण में उनके भारी संख्या होने के बाद भी हमने उनको कटखेरे में खड़ा करने में हम सफल हुए तो यह समझ सकते हो को माद्दा हमारे में है दूसरी बात हम जब सदन से बाहर सड़क की बात करेंगे तो संख्या में हमारे जो प्रदर्शन है वो सफल हुए हैं आज लोग देखने लगे हैं कि 15 साल में भारती जंता पार्टी की जो सरकार रही और जो काम की बड़े उम्मित के साथ में कांग्रेस के घोष्णा पत्र कोन होने देखा उनके वादे को देखा और देखने के बाद म वोल्डिंग उतारना पड़ा क्योंकि आपने केवल 20,000 लोगों को नोकरी दिया उसमें 10,50,000 बिरोजगार थे जिनको 25,000 रुपए भत्ता देने की बाद थे साड़े चार साल निकल गए पौने 5 साल में आने के बाद में आप महज 1,22,000 आपके पात्र मिले आप ऐसा उस प आने वाले समय में सबक सिखाएंगे 34,000 नोकरी जो पोस्ट स्विक्रित किये गए 19 में लेकिन 14,500 को ये नोकरी 5 साल में नहीं लगा पाए जो विग्यापन खुच जारी किया उसके बाद में यदि हम सड़क की लड़ाई में देखेंगे तो आज सरकार की जो इस्थिती है क प्रधान मंतरी आवास पूरे हिंदुस्तान में बन रहा है लेकिन क्या वाथ है कि 36 गड़ के हमारे जो लोग है उनको प्रधान मंतरी आवास नहीं मिला उनका अधिकार था यदि ये बनाए होते तो 11,000 कड़ो रुपए केंद्र से रासी हमको मिलते प्रधान मंतरी आवास और आज सारे प्रधेस में मिल रहा है लेकिन यहां पर नहीं मिला इसके कारण है कि कांग्रेस कभी नहीं चाहते कि गरीबों के जीवन में खुस्याली आए जल जीवन मिसन ब्रष्टाचार का केंद्र बन गया इस बात को केमिनेट ने उनके टेंडर को निरस्त किया आज भ हमारी सरकार बनेगे हम गंगा जल के खसum खाते हैं और हम सराब बना बंद करेंगे पूर्ण सराब बंदी की बात हुई पूर्ण सराब बंदी को छोड़ दिए आज गाउं में आप आनलाइन सराब के विक्री कर रहे हैं कोचिया के माध्यम से आप पहुंचा रहे हैं पर हम सब को उम्मिद है यदि वो नसे के चपेट में आ जाए उस प्रदेश का भविस्य क्या होगा ये सबसे बड़ी जो दिक्कत ये कांगरिस के कारण में हुई है और आज ऐसे बच्चों को इस नसे से मुक्त कराना एक बड़ी जवाबदरी हम लोग की है जिसमें सरकार ख कोसला है क्योंकि अब election है तो कहीं न कहीं डामिज कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है कि कहीं न कहीं आप तो कुछ न कुछ करना ही पड़ेगा जंता-पार्ट एस मुद्ड़ को काफी सीरिसली ले रहे हैं देखिए भूपेज बगेल जी जब से मुख्रेवंत्री बने नरेन सिंग तोमर ने पत्र भेजा, उसके बाद में गिर्दाज सिंग जो मारे मंतरी हैं उन्होंने पत्र भेजा, दोनों केंद्री मंतरी पत्र भेजे, अधिकारी का कोई जवाब नहीं, सेंटरल के अधिकारी पत्र लिखे, फिर पत्र लिखे, कोई जवाब नहीं, उनको ज पारोप लगाते हुए पंचायत मंत्री का पत्ट छोड़ दिया हम नहीं बोल रहे हैं उनके पत्र में लिखा हुआ है और सही बात यह है कि फाइनेंस में भेजा गया फाइनेंस के द्वारा उनको जो लोन की विवस्ता होनी चाहिए उन लोन की विवस्ता नहीं हुए और पै मैंने तो मांग किया है कि जो सरवे आपके अभी आया आप उसको सारवजरिक प्रकासित क्यों नहीं कर रहे हैं कि इतने लोगों का डिमांड उसमें आया है आप बोले छुड़ गया है उनको भी लेंगे अरे जो 14 लाक लोग हैं 16 लाक लोग हैं उसको तो आप बनानी पा र गया है अब उसके बाद में चुड़िया चुग गई खेत वाली जो कहावत है वो किवल दिखाना चाहते हैं कि मैं अभी भी बनवाना चाहता हूं लेकिन ये नियत नहीं सरकार की नहीं है और नियत नहीं है इसके कारण में गरीबों को भुगतान उसका भुगतना पड़ सर आप लोगों ने गौठान स्कीम जो भुपेश बगेल जी के सरकार की सबसे बड़ी अंबिशिस स्कीम रही है उस पर भी आप लोगों ने घोटाला सामने कर दिया है सर और वहां से आरोप प्रत्यारोप भी लगातार चल रहे हैं तो इस घोटाला के बारे में ज़रा बत आया और उसको उत्पाद क्या क्या है और जिसको आपने बेचने का काम किया और कितना आपके पास में पच्चा हुआ है मंत्री का जवाब आया कि 17 कड़ों रुपे का हमने उत्पाद बना करके बेचा है चाहे वरमी कंपोस्ट हो या अन्य उस पेंटिंग के बात करते हैं 17 करोड का 239 करोड का हिसाब इस सरकार के पास में नहीं है मंत्री बताने में अस्फल रहे हम यह नहीं बोल रहे हैं मंत्री का जवाब है मतलब आपने गोबार में भी बड़ा घोटाला किया मैं जब नेता प्रतिपक्च बना मेरा पहला भासन था और पहला भासन में मैंने क और महाम इम्राजपाल के अभिवास्रण किरतं के अग्यापन में, के मुख्यवंत्री जी, आपके पहले भी जो मुख्यवंत्री हुए हैं, और उन्होंने सफेद मुसली लेकर के आया था, आज पता नहीं हो सफेद मुसली का, मैं बोला मुप्त में सलाह देने वाले मिल जाते हैं और आपको भी मिल गए हैं इसलिए नर्वा गुरुवा बारी के चक्कर में मत पड़ो आप क्योंकि लालू का जो चारा घोटाला है उससे बड़े घोटाला आपको आएगा सामने आज आपको पता नहीं लग रहा है आपको पता लगेगा और आज देखो गोबर खरीदी में 239 कड़ोर का घोटाला सामने आया है आखिर कोल्डी स्टोरेज में उस गोबर को रखा गया है कि कहां खपाया गया है लेकिन हिसाब इनके पास में नहीं है और सही बात ये है कि गाउ में गोबर के खरीदी नहीं हो रही है हम गोठान में गय थे जाने के बाद में महिलाओं से पूछे महिलाओं ने बताया कि भीया हम लोग चक्कर में फस गया इसके एक साल में हमारा कोई पेमेंट नहीं हुआ है डेड़ साल में जो पेमेंट हुआ तो 20,000 रुपय हमको मिला है और हम लोग यहाँ पर 11 लोग काम कर रहे हैं एक नहीं अनेक गोठान सारे हमारे सदस्ति लोग गए हमारे कारिकरता लोग गए एक भी गोठान में गाए आपकी नहीं है इसके बाद में गोठान में जो आपकी संसाधान होनी चाहिए infrastructure होनी चाहिए कोई बेवस्था नहीं है आपने जो टंकी बनाए हैं पूरा टंकी फट गया है आज यदि उसका आड़िट करा दिया जाए तो हमारे सरपंचों को तकलिफ आ जाएगी ये सरकार के कारण में डियमेप का जितना दुरुपयोग किया गया है उस पर मनरीगा का दुरुपयोग किया गया और वास्तविक में जा करके देखेंगे तो एक बड़ा घोटाला गोठान में इस सरकार के द्वारा की गई है और आज नहीं आएगा तो कल सामने आएगा लेकिन बात सामने आएगी सर आपको क्या लगता है कॉंग्रिस के लिए सबसे बड़ी चुनोती कौन सी रहेगी उनकी कौन सी इसी स्कीम है जो बहुत बड़ी चुनोती बनकर भी सामने उनके उभर सकती है मैंने तो कहा था किसर्कार की स्किम problem नहीं है इस केम ही कोई लाइस केम हुआ आपका कि धी सराफ घोटाला हुआ इसकेम हुआ आपका गुवार घोटाला हुआ इसकेम हुआ आपका इसके बाद में को पंचायत को रेती नहीं मिल रहे हैं, उनके टेक्टर को पकड़ लेते हैं, अभी आपके 15 जून से 15 अक्टूबर तक इनजेटी के तरफ अभी आप वहाँ से रेत खनन नहीं कर सकते, इनजेटी के नीमो का खुले आम उलंगहन हो रहा है, और उलंगहन करके आज भी रेत निकाले जा रही है, एक बड़ा घोटाल रेती में है, उसके बाद में जो जमीन का मामला अभी बहुत सारा लफ़डा चल करजा माफी करेंगे, उसके बाद में जो एक हजार रुपए पेंसंद देंगे, ऐसे मंडि टेक सम माप करेंगे, छूट करेंगे, ऐसे बहुत सारे मामले इनके दौरा घोषना की गई है, ये उससे उबरने वाले नहीं है, ये फसेंगे और अपने घोषना पत्र में भवर में फसने वाली है बाकि तो इनका करप्षन पूरे हिंदुस्तान में हिनुस्तान में करप्षन की परा काश्था कहीं देखना है सर बी जेपी ऐसा क्या देगी जंता को पावर में अगर आज आती है बीजपी 2023 में तो ऐसा क्या देगी जनता को जो कॉंग्रेस देने में विफल रही है देखिए बीजेपी ने अटल जी ने 36 गड़ राजी को बनाया और आज इंफ्रेस्ट्रेक्चर जो आपको दिखाई दे रहा है सड़क है अस्पताल है हर गाओं में बिजली है सिचाई की विवस्था है उसके साथ में यहां पर हम लोग जिस प्रकार से अलग-अलग भी सोईद्याले खोले गए आज बच्चों के लिए आपके टिपल आइटी से लेकर के एम टेक्ट जो और आई एम की दिवस्था उसके साथ में जो इंफ्रेस्ट्रेक्चर मैंने कहा तो दोनों प्रकार के हम लोगों ने काम किया एक तरब सडक में संसाधन सिचाई का संसाधन पंचायतों को समगर उपरे सराशी पंचायत का विकास गाओं का विकास और उसके बाद में हमारा सडकों का जाल भिछाया गया सिचाई की ओजना बनाई गई सिख्षा के छेत्र में अभूत पुरोकाम मैं कह सकता हूँ उस समय ड्राप आउट रेट वन परसेंट था आथ थोड़ा सा पूछेंगे कितना है सिख्षा के क्या इस्तिती है दुरगती है आप उसके सामने देख रहे हैं और इसके साथ में रोजगार कैसे हम दे सके विवाओं को इस दिसा में हमारी महत्पुर कदम होगी अद्योगी करण भी होगा उसके साथ में लोगों को रोजगार के दिसा में काम भी होगे इसके से अटल बिहारी बाच परीजी बनाए है हिंदुस्तान के जो विक्सित प्रदेश है उस स्रेड़ी में ले जाकर के 36 गड़ को रखना है वो सारे काम जो बचे हुए है हमने उत 15 साल में काम किया है आगे और सर जंता देगे आसी राद मिलेगा तो यह बहुत सारे काम बचे है क्योंकि कांग्रेस से अब लोगों को अपक्षाय खतम हो गई है सर अब मेरा काफी आपसे एक कुछ नीजी सवाल भी है सर आप लॉयर की फैमिली से बिलॉंग करते हैं आप खुद भी एक लॉयर एक वकील है सर आपको लगता है कि अगर आप वकालत नहीं करते तो राजज राजनीती आपके लिए विकल्प था या आपका एक उदेश राजनीती में आना एक अच्छे इंटेंशन के साथ क्या था देखो मेरी पिताजी की इच्छा थे कि मैं वकील बनू और इसलिए मैं वकील बना और वकील जब मैं बना तो मुझे नया मोटर सेगल खरीद के दिये उस समय एजदी, साथ में मुझे 10 रुपए दिये, उस समय 3.5-3 लिटर पेट्रोल के थे, तो बोले कि आप पहले दिन मेरे को 10 रुपए दिये, और बोले रोज 10 रुपए ले करके जाना, साथे 3 लिटर का, 3 रुपए का पेट्रोल भराना, बाकी जो दिन भर रहोगे तो चाय नासता, भगवान के ऐसे क्रिपा रही, पिता जी ने पहले दिन 10 रुपए दिया, उसके बाद से वकालत में ने किया, कभी घर से पैसा लेने को जाव सकता नहीं पड़ी, भगवान के क् चुकि पिता जी हमारी लगातार सर्पंच रहे, और हमारी BJP के नेताओं का, जनसंग के समय को समय के नेताओं का, आना जाना घर में रहा, तो सभाविक रुप से जोकाओ हमारा उसी दिसा में हुआ, तो जनसंग के हम मतदाता नहीं थे, लेकिन जंड़ा लेकर के हम निकलत के लिए था उन्होंने किया तो उस द्रिष्टि कोण से यदि कहेंगे तो धीरे धीरे उस दिशा में काम करना सुरू किया लेकिन मैं कभी यह नहीं सोचा था कि मैं विधायक बनूँगा एक मेरी प्रबल जो इच्छा थी जो मुझे बार-बार अंदर से कोश रहा था कि अभी तक छेत्र में जो विधायक बने आखिरे सिचाई के सुईधा क्यों नहीं बनाते हैं विधायक भी नहीं मंत लगातार दिमाख में आते रहा और कहीं अंदर से वह वाल आते रहा कि बिल्हा च्छेत्र में लगातार कांग्रेज का प्रतिर्जित होने के बाद भी मंतरी बनने के बाद भी जो विकास होना चाहिए आखिर क्यों नहीं हो रहा है अन्त में मैंने निसकर्स में पहुंचा, क्योंकि जो राजनीती करने आए हैं, वो इसको चारागा समझ रहे हैं ना तो यहां वो पैदाई से हैं, ना यहां कि वो रहने वाले हैं, ना यहां के माटि से लगाऊ हैं और जब तक कोई लोकल नहीं आएगा तो मुझे निलगता कि बिलहा का विकास हो सके इसी उद्देश से को ले करके मैंने राजनीती में पदारपन किया भगवान की कृपा रहे परिवार का पूरा आसिरवाद छेत्र का आसिरवाद पार्टी का आसिरवाद और इसके कारण मे मुझे जन प्रतिती बनने का आउसर मिला जो मेरी कसिस थे अरपा भैसा जहार योजना वर्सों से नाम सुनते आ रहे थे मैं विधान सभा का अध्यक्षमिन रवन डर्क्टर रवन सिंग जी मुख्यवंतरी बने और आज पूरता की ओर है सड़ुसट हजार एकड़ जमीन क कई सिचाई होगे हाई स्कूल हमने जो खुलुआया मापदण से ज्यादा पांच किलोमेटर मैं ख़वाना है हमने चार किलोमेटर में खुलुआया हाय स्केंडरे स्कूल हमने खुलुआया मतलब अंग्रोजों से लेकर के और आज-जादी के बाद में Secondess ke 50 साल में जितने खोले गये, हमने उससे ज्यादा high school खोले, उससे ज्यादा सब इस्टेशन बनवाएं, उससे ज्यादा हमने सिचाई के सुईधा बढ़वाएं, उससे ज्यादा हमने अस्पताल खोलवाएं, सडक, सिच्छा, स्वास्त, बिजली, ये हमारी प्रात्मिक्ता में रही, और इस प चेत्र में इस बात को लेकर के लोग नाम लेते हैं कि बिलाद चेत्र के अधि समगर विकास हुआ है तो हमारे कारकाल में हुआ है भाजपा के कारकाल में हुआ है डाक्टर रवन समय के आसिरवात से हुआ है और मुझे जो चेत्र लोगों ने एक विश्वास के साथ में चुन सर अपने आप में ये भी बहुत प्यारी सी कहानी है कि वो रोज कोट जाने से पहले आपको 10 रुपे दिया करते थे पिता जी वकिल नहीं थे लेकिन वकिलों के साथ में उनका बहुत नीजी संबन था ब्यक्तिगत संबन था उनके हां उठना बैठना बातचीत करना ये लगातार और इसके कारण में उनकी इच्छा थे कि वकालत करने के लिए मैं जाओं मैंने ला किया और ला करने के बाद में वकालत ज्वाइन किया, पिता जी की इच्छा ये नहीं थी कि मुझे पैसा कमाना है, और पैसा कमाने के लिए मुझे उन्होंने नहीं भेजा, उन्होंने ये कहा, कि दस रुपए मैं दूंगा, तुमको ग्यारा बजे पहुंच जाना है, पांच बजे तक वहाँ ता रहना, जो समझ में आय करना, नई समझ में आय मत करना, लेकिन वकालत करनी है, और इसलिए दस रुपए पढ़टे ले जाना, मैं एक दिन ले गया था, ले जाने के बाद में मुझे दूसरे दिन से आउ सकता है, इसलिए नहीं पड़े, कि मैं जिनके साथ में वकालत किया, इतना काम उनके पास में था, कोई नो काम मुझे मिल जाता था, और मैं कोर्ट में एपियर होना सुरू हो गया, तो निश्चित रुप से एपियर होने के बाद में, मैं एक काम जो किया मुझे आज भी संतोस है, मैंने कभी फिस का मांग नहीं किया, जो दिये मैं रख लिया नहीं दिये तो नहीं रखा, यह था कि एक दिन ऐसा आएगा, कि पैसा अपने आप आजाएगे मांगने के जोरत नहीं पड़ेगा, जब लोगों को विश्वास हो जाएगा, इस विश्वास के साथ मैंने मैं वकालत के काम सुरू किया, और उसके बाद मैंने के बाद में मे मेरे पास एक पेसो पेस था, कि जिस वकालत के कारण मैं यहां तक पहुंचा हूं, क्या मैं उसको छोड़ दू या ना छोड़ू, एक साल तक मैंने प्रयत न किया, कि मैं ना छोड़ू, उस ब्योसाय से मैं लगातार जुड़ा रहू, मैं विधायक बनने के बाद काला पहन करके जाता था, पैरवी करता था, फिस उससे मैं भी नहीं मांगता था, लेकिन एक दिन मुझे दिक्कत आई, कि एक पक्षकार जो मेरे थे, तो पक्षकार ने तो सुभावी पर रूप से कहा, कि भीया आप विधायक बन गए तो फिस की जोरत नहीं है, मैं बोलो बिल आप खड़े हो गए, मुझे बहुत खराब लगा, और उसी दिन मैंने तय कर लिया, कि मुझे वकालत नई कर नहीं है, तो फिर मैं पूर तया राजनीती में सामील हो गया, और वकालत करना मैंने बन कर दिया, क्योंकि लोकल हम वकालत कर रहें बिलासपूर में, बिलासपू मैं यह नहीं कह सकता कि तुम कांग्रेस के हो या अधर पार्टी के हो तो मैं तुम्हारा वाकल वकिल नहीं बनूँगा अपनी लोग जो आएंगे मैं यह नहीं कह सकता कि तुम मेरे को सहयोग दिये हो तो तुम्हारे खिलाप में खड़े नहीं हो सकता यह बहुत सारी परिस् सगित किया आज भी मैं बारूम का मेंबर हूं फिस मेरा पड़ता है चुनाओं में मुझे ओटिंग करने के लिए जाना होता है जाता हूं बीच में अधी समय मिला तो मैं चाय पीने जरूर जाता हूं तो इस ट्वित्रों से मेरा संबंद बना हुआ है आज भी बना करके मैं रखा हूँ तो अभी भी आपके अंदर बहुत सारी वकालत सर अभी मौजूद है देखिए जिस पेशा से आओगे कितना भी आप छोड़ेंगे लेकिन हम आज जब वकालत आज जब विधायक हैं बहुत सारे परिस्तितिया हमारे सामने में आते हैं लोग आते हैं कि यहां फोन करना है यह करना है तो मैं उसको याद रखना चाहता हूं कि कौन सिधारा क्या है जो याद है उसको भूलना ने चाहता क्योंकि वो आज भी मेरा काम आ रहा है तो इसलिए मैं उसको छोड़ना ने चाहता कि अवसर मिले एक बार पलट लो वो सारे कुछ याद रहनी चा कि आपने जिस व्यक्ति के लिए चुनावी संचालन किया था उसी व्यक्ति के खिलाफ आपने बात में चलके चुनाव लड़ा ये कहानी हमारे दर्शकों को प्लीज बताइए ये दिल्चस्प कहानी कैसी रही देखिए मेरे जीवन की दो घटना एक घटना ये है कि चुनाव जब लड़ने की बारी आई तो हमारी जो बिल्हा के सीठ है वो समझोते में चली गई और असोकराव जी प्रत्यासी हुए तो असोकराव प्रत्यासी हुए तो उसका चुनाव संचालन हमने किया और चुनाव संचालन किया तो पूरे छेत्र भर में हमने कहा क्योंकि वो दिजिए तो हमने पूर्य उनके जमानत लिया और जमानत ले करके उनको वोट दिलवाया और चुनाव जित करके आए चुनाव जित के आने के बाद में थोड़ी देर बाद में मुल कांग्रेस ही रहे वो कांग्रेस पे वापस चले गए और वापस होने के बाद में मुझे ट पिर वो चले गए, पार्टी ने आउसर दिया, चुनाव लड़ा, उस समय UM मसीन के जमाना नहीं था, हात वाले टेबलेशन था, 16 सवोट मेरा रिजेक्ट हुए, और उस समय सभेरे तक के लगभग कांग्रेस के सरकार बनेगी, ऐसे इस्तिती रिजल्ट आ गई थे, मात्र 187 और से मुझे पीछे कोई भी कारण हो लेकिन मैंने पीछे हुआ, और 187 और पीछे होने के बाद में, मैं बाहर निकला तो मेरी रैली निकली, लेकिन जो जीतने वाले थे, उनकी रैली ने निकली, मैं बुलाए कोई बात नहीं, नए चुनाव लड़ा, अनुभाव नहीं था, हमने धोखा खाया, थोड़ी से साउधानी बरत लिए होते हैं, तो ये चुनाव हम जीत गये थे, शोला सो रिजेक्ट हुआ है, 187 और से पीछे, फिर जब दुबारा चुनाव हुआ, तो हमने 10,312 और से उनको हमने पराजित किया, और उसके बाद राजनिती में उनक पूर संबंद रहा है, लेकिन राजनिती के तहत जब मुझे आउसर मिला, तो सुभाविक है मुझे जीतना चाहिए, तो मैंने जीता भी हो 10,000 से, वो जीते 187 और से, मैं जीता 10,000 से उपरोड से, दूसरी घटना मेरे जीवन के, कि मैं विधान सभा का अध्यक्ष था, कि प्रत्या, जब तक विपक्ष को विश्वास में आप नहीं लोग है, आप विधान सभा नहीं चला सकते हैं, और इसलिए उसको बैलेंस करके चलो, ये मेरे स्थिती रही, लेकिन विधान सभा अध्यक्ष के बाद में सिधा नेता प्रतिपक्ष बनना, और नेता पह है, मुझे सुरु सुरु में थोड़ा से लगा, प्रथम सत्र में, की कैसे होगा मेरे से, लेकिन उसके बाद में हमारे साथियों का पूर्ण सहयोग मिला, और सभी के सहयोग से नेता प्रतिपक्ष को जो दाइत्व, जो है, उस दाइत्व में हमने कहीं कंजुसी ने के, बलके मुख्यमंत्री से लेकर के मंत्रियों तक को हम सब ने घेरने का प्रयास किया और अंतिम सत्र में भी अभी जब में नेता प्रतिपक्ष नहीं था तो भी मुख्यमंत्री को प्रश्ण जो मैं पूछा था जवाब यह आया कि अभी जानकारी एकत्र की जा रही है और लोगों के बीच में एक विस्वास भी अरजित किया धरमलाल कौशिक जी अपने काम को लेकर काफी इस बार भी उतसाहित नजर आ रहे हैं और उनका कहना है कि कॉंग्रेस की यूएस पी भरश्टाचार रहेगी लेकिन भारतिय जनता पार्टी की यूएस पी इस बार भी डेवलॉप्मेंट रहेगी और भारतिय जनता पार्टी प्रचंद बहूमत से इस बार भी सरकार बनाने में सक्षम रहेगी अब ही मुझे विदा दीजे मेरे वीडियो जॉनलिस रागवींदर पांडे के साथ बने रहिएगा चतिसगर्ट तक पर